हेलो टीम, आज हम सिखेंगे अनसोल्ड का टिकेट कैसे क्रियेट करते हैं, जिसके लिए हमें हमारे POS का लॉगिन लेना है हमें VIP POS का आप ओपन करना है, हमारा रेजिस्टर मोबाइल नामबर एंड हमारा पासवर्ड लॉगिन, लॉगिन करने के बाद हमारा डैश्बूर्ड हमें दिखाई देगा जिसमें हमारे शॉप का नाम, एड्रेस्ट, हमारे सर्विस लेवल, हमारे पास कितनी टिकेट हैंडलिंग कैपैसेटी है हमारे सारे ओपन टिकेट्स और दो ओप्शनस आएंगे, एवारंटी और प्रोसर सर्विस अनसोल्ड टिकेट बनाने के लिए हमें प्रोसर सर्विस पे जाना है जिसमें टिकेट क्रेशन में, क्रेट टिकेट अनसोल्ड क्लिक करना है जैसे हम यह option open करेंगे हमें बारकोड scanning का option मिलेगा एक तो आप बारकोड scan कर सकते हो या फिर आप manually enter कर सकते हो मैं अभी manually enter कर रही हूँ पारम याउड्थि चान कर सकते हो O-S-C-A-R O-S-C-A-R Sixte-Nine M-G-P and H18 and 05913 and get product details पे click करना है valid barcode के उपर हमें product की details आ जाएगे उसके बाद हमें डालना है invoice number हमें go down से जो पे material आता है invoice बन के आता है वो invoice number हमें यहाँ पे डालना है 551952 उसके बाद invoice date issue chose करना हमें bag में जो भी issues है उसके बाद service engineer name comment लिखनी है then हमें upload करना है defect image defect image अगर आपने पहले से निकाल के रखा है तो आप gallery choose कीजे और gallery से photographs attach कर दीजे otherwise camera choose करके photo निकाल लीजे photo निकालने के बाद आपको attach करना है जैसे photo attach हो जाएगा आप create ticket पे click कर दीजे ticket generate होने के बाद ticket created successfully का message आएगा जो ticket बन चुका है वो ticket आप unsold ticket में check कर सकते हैं जो प्रोसर सर्विस में available है आप जैसे unsold ticket पे click करोगे आपको ticket number और उसके detail के साथ ticket दीख जाएगे ये रही ticket बनाने की complete procedure जाएगे जहाएगे आपको है आपको है